मुस्लिम समाज के प्रतिभवान बच्चों को कृष्णा राज कपूर ऑडिटोरियम में एक कारेकरम करके सम्मानित किया गया कमिश्णर रीवा पुलिस अधिक्चक सहीद भारीत आदात में बच्चे रहे उपस्थित ता उम्र लिखू मोहबत या तभी संभव है जब आप पढ़ लिखकर काबिल इंसान बनेंगे एकरा वेलफेर सोसाइटी के प्रतिवाबान बच्चों के सम्मान समारों में रीवा कमिश्णर डाक्टर अशोक कुमार भरगों ने तालीम को कुछ यूँ बया किया वहीं पुलिस अधिक्षक आबिद खान ने बच्चों के साथ परोसियों के बच्चे पर भी ध्यान रखने की बात कही इल्व और फन की दुनिया के बारे में आज हर आदमी जानता है आज जरूरत है अपने बच्चों के साथ परोसि के बच्चों को भी परहाई लिखाई की तरफ तवज़ो दिलवाने की कुछ इस तरीके से बच्चों की तालीम के बारे में इक्राव एलपर सोसाइटी के प्रतिवावान बच्चों के समान समारों में बोलते हुए पुलिस अधिक्षक आबिद खान ने कहा आईए आपको सुनाते हैं पुलिस अधिक्षक ने और क्या कहा किया इल्म और फन की दुनिया क्या है और आप ही को हम लोग ये बता रहे हैं कि इल्म और फन की दुनिया क्या है मुझे लगता है कि हमें ये बात करनी चाहिए आप लोगों से कि आप लोग तो पढ़ा रहे हैं अपने लोगों को लेकिन आपके आजपास जो लोग नहीं पढ़ा रहे हैं उनके लिए हम क्या कर रहे हैं मुद्दे की बात यह है हम तो पढ़ा रहे हैं और आपके बच्चे नमबर ला रहे हैं लेकिन आपी के family में, आपी के घर में, और बच्चें जो नहीं पढ़ रहे हैं, क्या आपके पड़ोस में जो हैं, वो और जो लोग हैं, वो क्या पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं, क्यों स्कूल नहीं जाते हैं, क्या हम तभी कर रहे हैं, क्या हम उनसे कुछ कहते हैं, क समझते हैं, हम सब लोग समझते हैं, कि knowledge क्या चीज है, उसे क्या फाइदे होते हैं, लेकिन हम लोग क्या इसको अपने अंदर समझ पा रहे हैं, मतलब बात कहने सुनने की तक ही खतम हो जा रही है कि हाँ, हमें लग रहा है कि हाँ बहुत जरूरी है, पढ़ना बहुत जरूरी मुझे याद मैं हजारी बात में रहता था, NTPC में काम करता था, तो एक किसी सर्जंग यहां में घर में रहता था, किराय थे, तो वो बड़ी फिक्र में रहते थे अपनी बच्ची और बच्चे की पढ़ाई को ले करके कि बच्चों को पढ़ाना है, बढ़ाना है, ये टो क्या आपको यही काम कर रहे हैं कि गेट पे खड़े हो के और बैलकेनी में बता रहे हैं लोगों को कि आप पढ़ लिना पढ़ लेना है, देखिए क्या होता है, ये ऐसे नहीं होता है, अगर आप कभी भी हिस्ट्री पढ़ियेगा, किसी भी बड़े आदमी, पढ़े ल तो इन दो बातों को मैं इन पे जो डालना चाहता हूं कि हम लोग एक तो ये कि जो हम पढ़ रहे हैं और आज पास जो नहीं पढ़ रहे हैं उनका क्या हो रहा है या हम क्या कर रहे हैं वहीं कमिशनर रीवा डॉक्टर अशोक कुमार भार्गो ने तालीम को डिफाइन करते आज जरूरत है प्रतिभाओं को विक्सित करने की गुलाब के साथ कांटे भी होते हैं कांटे हमारी जिंदगी में भी होते हैं जरूरत है इन कांटों से संगर्स करके आगे बढ़ने की हम आपको बता दें बड़े ही आसान सब्दों में कमिशनर रीवा डॉक्टर ओम प्र आईए आपको सुनाते हैं कमिशनर रीवा डॉक्टर अशोक कुमार भार्बो ने और क्या कुछ कहा रोशनी इल्म से भी होती है तालीम से भी होती है और तालीम के मालिये में दिस्टी में ये हैं ताउन लिखूं म महपत सारी उन ये यदि मैं महपत लिखूं तो निश्चित रुख से मैंने सही अक्तों में इल्म को पासिल किया है तालीम को प्राप किया है क्योंकि जहां गुलाब होता है वहां उसके साथ तांटे भी होती है तांटों के बिना गुलाब मकमत नहीं हो सकता तो ये तांटे हमारी जिंदगी में चुनोकि के प्रतिक होते है दुस्वारियों के प्रतिक होते है तक्नाईयों के प्रतिक होते है और जो नौजवान इन कटनाईयों से चुनोकियों से जुचता लगता है संवेज करता है वही उप्रतिक के गुलाब को हर्सिर करता है अर्चित पर तो ये होसला हमारे नौजवानों में पैदा करें ये हम सब की जिम्यदानी है तंत्र की जरस्ता की समाज की और इस तरह के जो स्वेम से भी संविटन है इन सब नामे रसूल लिखा जब तांटों पर तासिर खुदा ने बदली बबूल की नामे रसूल लिखा जब तांटों पर तासिर खुदा ने बदली बबूल की वो जिसके दिल में इसके महबत रही उसने तमाम उम्र इबादत फिजूल बेटियां कुरान की आयतों की सहा पुट और पाकिती के साथ जब इल्म प्राप करती है तो समाज का अंधेरा दूर रोष्णी खैलती है तबश्ची होती है विकास की विकास की रोष्णी को बहाने वाला तबश्ची की सीवी को और हिड़त तर उसका विस्तार करने वाला एक माध़म है ये उस खुदा की एक अन्मोर सोगात है जो हमें मिली है और इल्म को हम निरत तर पैनार आगे बनाएं यही हमारा मकसब होना चाहिए फोजब होना चाहिए हमारे मुझवान साथी हमारे जुआ विद्यार्थी हमारी जो चात्र पीडी है वो यदि जीवन में काम्याद होना चाहती है तो उन्हें इस बात कर ठान अखना चाहिए कि यदि विद्यार्थी है जिद्यार्थ करना चाहता है तो उसे सुख सर्दूर रहना पर और यदि वो सुख प्राथ करना चाहता है तो फिर उसके नसीब में विद्यार्थ नहीं आता है विद्यार्थ करने के लिए लगन की महनत की आवशक्ता होती है और इस दौर में पुर्णाना चांगा कि जिसमें भॉक्षित के होसले कट्टां की तरह बुन भोटे हैं, कट्टनाईयों का जो पहाग है, वो उनके सामने नजल लखत हो जाते हैं, और इल्क रखत करने के बाद हमारा जो सोचने का नजलिया है, वो बहुत व्याफत होना चाहिए, उसका दैर बहुत समकुचित नहीं होना चाहिए, क्योंकि इल्क हमें सही गलत की पहचान बताता है, इसी के साथ सिलसला चालू हो गया मुस्लिम समाज के प्रतिवावान बच्चों के सम्मान का, इस बार लगबग 370 बच्चे चुने गएते सम्मान के लिए, जिनोंने अपने माता पी परिवार का, समाज का और सबसे बड़ी बात, स्कूल और शहर का नाम पूरे देश दुनिया में रोशन किया, हमने कुछ बच्चों से बात की, जिने इनाम मिला, सम्मान मिला, बच्चों की खुशी देखने लायक थी, यहां पर यह भी गौर करने वाली बात है, मुस्लिम स सम्मान के लिए उनके जजबे को भी रिवादर्शन सलाम करता है. मुस्लिम सम्मान मिला, कितना इससे आप लोग को तो सहन और मिलता है? मुलती है, महां मुलती है, मतलब, वहां पास बिला जाता है, इस चेट में को अच्चा लगता है, कि हम अग्यवा इससे अच्छे नम्बर हосेक रहे के, हमको एक मतलब Cars मिलता है, कि हमें और मेरे पैरेंट्स को मिलिजी वतर ससाइटी है उनको एक अच्छा लगता है कि हाँ लड़की गई है तो हमें भी कल मतल प्राइस मिलेगा किस क्लास में हो क्या नाम है आपका किया नाम है आपका